Hello my YouTube family, hey guys, welcome to my back channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बैक नेक डिजाइन बताने जा रहे हैं। देखिए मेजरमेंट कुछ साढ़े नौ इंच हमारा चेस्ट है, साढ़े पाँच इंच पे आर्म होल, साढ़े पाँच इंच पे शोल्डर को हमने रखा है। गले की लेंथ यहाँ पे हमने साढ़े नौ इंच रखा है और इस तरह से मटका शेप, मटका में पान से ड्रॉ करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाला जो डिज़ाइन है लेस से इसको हम डेकोरेट करेंगे और एकदम बिल्कुल ट्रेडिशनल लुक देंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो देखिए इस प्रकार से हमने कट कर ली है। आप इस डिज़ाइन को बिना बुकरम का भी बना सकते हैं। अगर आपके पास पेस्टिंग पेपर या बुकरम है तो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमने गले को कट कर लिया है और ब्लाउज के कपड़े पर रख करके यहाँ पे पिन अप कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे सुई धागे का इस्तेमाल भी कर सकती हैं। तो हमने यहाँ पे पिन का यूज़ किया है ताकि जल्दी से हो जाए। अब इसको थोड़ा-थोड़ा मार्जिन रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगाएंगे हम। तो कपड़े कपड़े को बराबर करते हुए आराम से सिलाई लगाएंगे। जहाँ पे हमें घुमाना हो वहाँ पे ध्यान रखेंगे कि राउंड राउंड करते समय सुई को अंदर रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। तो कपड़े को बराबर करते हुए जब तक हम सिलाई लगाते हैं, फ्रेंड्स अगर हमारे वीडियो को पहली बार आप देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा। कमेंट में अवश्य बताइएगा कि ये आपको डिज़ाइन कैसा लगा। तो काफ़ी ट्रेंडिंग में ये है स्लीव्स की डिज़ाइन। जो बाजू है इसके ब्लाउज है, इसका डिज़ाइन बहुत यूनिक है। यहाँ पे हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को cutting कर लेंगे और छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। छोटे-छोटे कट लगाने के बाद देखिए यहाँ पे हम कमर को पलटने वाला बना रहे हैं, क्योंकि इस समय टाइम तो बहुत कम है बट ब्लाउज एक्स्ट्रा सिलना है तो ज़्यादा इस तरह से अक्सर लेडीज़ इसी तरह सिलती हैं और ज़्यादा अच्छा लुक भी आता है। तो इस तरह से सिल के पलट पलट देंगे हम, क्योंकि हमें सारा डिज़ाइन जो है लेस से करना है। ये तो बस नॉर्मल डिज़ाइन है। और देखिएगा इसका पूरा लुक। अगर आपको ज़्यादा डिज़ाइन नहीं बनाने आता है तो इस प्रकार से आप लेस से डेकोरेट कर सकती हैं और ब्लाउज को अपने एक नया लुक दे सकती हैं। तो यहाँ पे हमने कपड़े को बराबर करते हुए अस्तर को अंदर करते हुए आराम से सिलाई लगाते चलेंगे। तो देखिए यहाँ पे कपड़े को आराम से बराबर करते हुए सिलाई लगाएंगे ताकि हमारा कपड़ा इधर उधर ना हो और डिज़ाइन जो है परफेक्ट तरीके से आए। अब यहाँ पे हम कमर पे सिलाई लगा लेंगे। कपड़े को बराबर करते हुए इस तरह से हाथ से चारों तरफ हम सिलाई लगाएंगे।
सिलाई चलाने के बाद जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज में स्टिच करते हैं डॉट को, वैसे बैक साइड में डॉट लगा के कंप्लीट कर लेंगे। तो मेन रीज़न यहाँ पे हमारा है आप लोगों को ब्लाउज़ का जो नेक डिज़ाइन हमने लेस तैयार किया है उसी को। तो यहाँ से देखिए आर्म होल की गुलाई नापेंगे और शोल्डर की जितनी हमारी रहेगी उतना उतना इंच पे आपका तीन इंच हो, साढ़े तीन इंच हो, उस हिसाब से देखिए इस तरह से साइड में हम लाइन ड्रॉ करेंगे। तो इस प्रकार से हमने लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब सेंटर से फोल्ड करके दोनों तरफ़ इस तरह से मार्क कर लेंगे। मार्क करने के बाद जहाँ से हमारा नीचे का डिज़ाइन है वहाँ से देखिए किस प्रकार से हम इस डिज़ाइन को क्रिएट करते हैं। तो थोड़ा सा तिरछा लेस को cutting कर लेंगे हम। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्किप मत करिएगा वरना डिज़ाइन समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले कि यहाँ पे कॉर्नर पे लेस को फोल्ड करके पाँच शेप का जो हमने नीचे का डिज़ाइन किया है उसको स्टिच करेंगे। आप अपने पसंद के हिसाब से यहाँ पे लेस का यूज़ कर सकते हैं। हमने गोल्डन का यूज़ किया है, आप अपने कपड़े के हिसाब से भी लेस लगा सकते हैं, गोल्डन या अपने कपड़े कलर का। तो देखिए यहाँ पे हमने लेस को लगा दिया है। अब एक सिलाई और लगा देंगे ताकि हमारा लेस नहीं पलटे। तो यहाँ पे हमने डबल सिलाई कर लेनी है। फ्रेंड्स, जब हम हाउस वाइफ सिलाई करते हैं ना तो हमें सिलाई करते समय बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, कहीं सिलाई ना छूटे, अच्छी सिलाई हो। हम देखिए दूसरा लेस जो लगाएंगे हम तो वन इंच की गैप देके लगाएंगे। तो जैसे जिस शेप में हमारा ऊपर वाला लेस था उसी शेप में हम लेस को दूसरा लेस भी यूज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने एक बराबर वन इंच की दूरी पे रखते हुए लेस को स्टिच किया है। तो एक सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई, अब दूसरी सिलाई भी लगा देंगे तो हमारा जो लेस है अच्छे तरीके से बैठ जाएगा, ताकि हमारा कोई कस्टमर ये ना बोले कि नहीं हमारा लेस अच्छा नहीं बैठा है। घर पे सिलाई करने का यही मतलब होता है कि अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई करो तभी कस्टमर आपके पास आते हैं। अगर आप घर पे सिलाई करते हैं तो इस प्रकार से सिलाई करें ताकि दोबारा कस्टमर ज़रूर आए और अच्छे तरीके से सिलाई करें। टाइम तो लगेगा बट सिलाई करने में, लेकिन अच्छे तरीके से सिलाई करें। अब देखिए यहाँ पे हमने ऊपर से लेस को अटैच करना शुरू किया है और जो हमारा साइड में था हमने डिज़ाइन ड्रॉ की थी उसी पे, उसी निशान पे हम सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे हम ना हमारा सिलाई कंप्लीट हो गया है। अब एक सिलाई और कंप्लीट कर देंगे इसके ऊपर।
तो यहाँ पे देखिए हमने सिलाई को कंप्लीट कर दी है। अब सेकेंड लेस लगाएंगे वन इंच की दूरी पर ही। तो जैस जिस प्रकार से हमने इस डिजाइन को लेस को लगाया है जिस तरीके से, उसी से में प्रॉपर से लगाएंगे। तो देखिए हमारा सेकेंड लेस भी लग के तैयार हो चुका है। यहाँ पर हमने फिर डबल सिलाई कर दिया। अब सेम इसी तरह से दूसरे साइड भी कर देंगे। तो देखिए हमारा दोनों साइड लग के तैयार हो चुका है। अब हम लगा देंगे कमर पे लेस। तो फ्रेंड्स जब तक हम कमर पे लेस लगा रहे हैं, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो या डिज़ाइन पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट अवश्य करिएगा। आपके एक लाइक से आपका कुछ नहीं जाएगा, बट हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा और आपके एक लाइक की वजह से हमारा मनोबल और बढ़ेगा। तो देखिए।